हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं चने दाल के पराठे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, और उसके साथ में बताऊँगी मैं खट्टी मीठी चटनी टमाटर की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर ना हम ये चने की दाल ले ली थी जिनको मैं रात में गला दी थी, तो ये अच्छे से फूल गए हैं। उसके बाद ना इनको हम क्या करेंगे, उबालेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पानी डाल के इसका ढक्कन लगा के हम दो सीटी आने तक उबाल लेंगे। ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है। उसके बाद ना इधर हम क्या करते हैं, जब तक चटनी बना लेते हैं तो उधर मैं गैस में चढ़ा दी थी कुकर दो सीटी आने के लिए। और इधर मैं चटनी बनाने के लिए ना क्या कर रही हूँ, पैन चढ़ा दी हूँ जिसमें हम सरसों का तेल डाल देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा ना तो अदरक, लहसुन और मिर्च डाल देंगे इसमें। ये जब भुन जाएगा थोड़ा सा तो इसमें हम डाल देंगे सौंफ, भुना हो मतलब कुटा हुआ सौंफ और खड़ी हुई जो धनिया होती है वो डाल देंगे। और इधर डाल देंगे कड़ी पत्ता और दो सूखी मिर्च, और इनको अच्छे से भुनने तक करेंगे, मतलब भून लेंगे थोड़ा देर तक। उसके बाद इधर हम डाल देते हैं राई और जीरा डाल देंगे। तो इधर आप ना ये ध्यान देना कि मतलब राई वगैरह ना थोड़ा बाद में डालो, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा जल जाती है जल्दी से, इसलिए। अब इधर ना मैं टमाटर ले ली थी जिनको ऐसे मैं बारीक कट कर ली हूँ, और इसको भी हम डाल के थोड़ा सा भूनेंगे। इसका मतलब मतलब ये है ना, टमाटर है तो बहुत ही जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाता है, इसलिए नमक इसमें डाल देंगे तो ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा टमाटर, मतलब जल्दी से भुन जाएगा हमारा टमाटर। तो इधर नमक डाल देते हैं हम, और इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, और कोई ऐसे मसाले हम ऐड नहीं कर रहे हैं। और ये चने की दाल के पराठे हैं ना, वो पहले के लोग बहुत बनाते थे, तो उसमें कोई मसाला वगैरह नहीं पड़ता है, मतलब सिंपल ही वो पराठे अच्छे लगते हैं। तो बस वैसे ही, तो ये देखिए ऐसा मिक्स करके अब इसको हम ढक के थोड़ा सा पकाएंगे। तो ये देखिए सॉफ्ट हो गया, इसको हम ना थोड़ा सा मैश करेंगे। तो इसके पहले थोड़ा तो पहले मैं ना इधर डाल रही हूँ ये गुड़। तो खट्टी मीठी चटनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है हमारे यहाँ ना। मतलब जैसे आ, हमारे यहाँ ये दाल की पूड़ियाँ नमक वाली रहती हैं, और इनके साथ हमारे यहाँ मीठे जो मीठी चटनी होती है आम पापड़ के साथ या तो ऐसा चटनी के साथ बना के खाते हैं। तो ये देखिए ऐसे ढक देंगे और पकने देंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनी हुई थी, खट्टी मीठी सी। तो इसको हम थोड़ा सा मैश कर देते हैं, आप ऐसे भी पसंद कर सकते हो, बट मैं मैश कर दूंगी थोड़ा सा। तो जिसे हम पाव भाजी वगैरह बनाते हैं ना, मैश करते हैं, वह उसी से मैं थोड़ा सा मैश कर देती हूँ। तो ये देखिए मैश हो गया है, बस हमारी चटनी अब थोड़ा सा और बनने में बाकी है, ज़्यादा नहीं। तो बस थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देते हैं, हल्का सा पतली ही अच्छी लगती है ये चटनी, ज़्यादा गाढ़ी नहीं अच्छी लगती है। तो थोड़ा सा पानी मैं और डाल दूँगी और इसको हम ढक के अब पकने देंगे।
तो अब देख लेते हैं तो चटनी में उबाल आ गया है। तो ये चटनी हमारी रेडी हो गई है। तो बस गैस को हम साइड में रख दे मतलब इसको अब साइड में रख देते हैं और हम बनाएँगे पराठे, जो इसके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये देखिए, इतना ही पतला हम रहने देंगे इस चटनी को। तो इसको बस हम साइड में रख देते हैं। अब हम बनाते हैं अपना स्टफिंग बनाएँगे। तो ये देखिए, चने की दाल भी अच्छे से उबल गई है, अच्छे से फूल गई है मतलब फूल गई थी पहले तो अच्छे से उबाल ली थी। और इसको ना हल्का सा गर्म में ही आपको पीसना है, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का सा गर्म। तो इधर ना लहसुन डाल देंगे, खूब सारी लहसुन डालें क्योंकि ठंडी है तो लहसुन वगैरह ज़्यादा खाना चाहिए अभी तो। उसके बाद इधर हम मिर्च डाल देंगे, मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद इधर डाल देंगे सौंफ और ये खड़ी धनिया, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। बस उसके बाद इसमें ना ऐसा कोई मसाले ऐड नहीं होते हैं इनमें, बस सिंपल ही अच्छा लगता है। बस हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाल देंगे इसमें नमक, मतलब टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक और खूब सारा हम डाल देंगे इसमें धनिया, हर हरा धनिया जो होता है ना बस वही डालना है इसमें। तो बस अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा हींग डाल दी थी मैं। तो ये देखिए खूब सारी मैं हरा धनिया डाल दी हूँ। अब बस इसको हम मैश करेंगे। तो स्पून से तो मैश नहीं होगा ये अच्छे से, हाथों से ही अच्छे से मैश करूँगी मैं, हाथ को अच्छे से साफ करके। तो ये देखिए मैश कर ली। अब इनकी ना मैं क्या करूँगी, छोटे-छोटे गोले बना लेंगे, मतलब नींबू के आकार के हमें बनाना है। तो हाथों में थोड़ा सा हम तेल लगा के और ऐसे हम बना लेते हैं। इससे क्या होता है ना, हमारे पराठा बनाने में बहुत ही आसान रहता है। तो ये देखिए हम ऐसे बना रहे हैं। तो आप देखोगे ना पराठे बहुत ही ज़्यादा, मतलब अंदर मैं इतने ज़्यादा स्टफिंग भरती हूँ ना। तो ये देखिए सारे हम गोले बना लिए हैं। और आटा आपको वही नॉर्मल जो आटा होता है ना वही आटा लेना है, बस नमक डाल दो आप, या तो अजवाइन भी डाल सकते हो, और सॉफ्ट सा डो लगाना है, क्योंकि जो स्टफिंग पराठा वगैरह होता है उनको थोड़ा सा सॉफ्ट ही आटा रहना चाहिए। तो ये हाफ आटा ली हूँ मैं, इनकी लोइयाँ कट कर लेंगे। तो पहले ऐसे हम रोल कर लेंगे रोटी को, ऐसा मतलब करके, और ऐसा हम कट कर लेंगे। तो आपको जितने बड़े पराठे वगैरह पसंद हो आप उतने बड़े कट कर सकते हो। तो ये देखिए मैं इतने बड़े कर ली हूँ। अब एक लोई हम ले लेंगे और इसको थोड़ा सा सूखे आटे में लगा के बेल लेंगे। तो ये देखिए सारे मैं ऐसे बना ली हूँ और इनको ना ऐसे हाथों से हम थोड़ा सा देख रहे हो आप कैसे हम हाथों से कर रहे हैं, ऐसे करना है। और जो एक मैं गोले बनाई हुई थी स्टफिंग का मतलब, तो उसको हम इसके अंदर डालेंगे।
और अच्छे से हम दबा देंगे चारों तरफ़ से मतलब पैक कर देंगे और ऊपर का एक्स्ट्रा मतलब एक्स्ट्रा आटा है ना जो ऊपर का, वो हम निकाल देते हैं। और अच्छे से ऐसे दबा देंगे हल्के हाथ से मतलब जिससे चारों तरफ़ से स्टफिंग हमारी पहुँच जाए। और इसको हल्का सा सूखा आटा लगा के हम हल्के हाथ से बेलेंगे। बेलन को ज़्यादा ज़ोर से नहीं लगाना, वरना स्टफिंग हमारा जो है निकल जाएगा। तो आप देख रहे हैं स्टफिंग कितने अच्छे से दिख रहा है। ज़्यादा पतली नहीं करेंगे, हल्का सा मोटा ही रखेंगे ये पराठों को। और अच्छे से चारों तरफ़ से ये स्टफिंग दिखने लगा है, इसका मतलब बस हमें ज़्यादा नहीं बेलना है। तो ऐसे हम बेल के ना रख लेते हैं। देखो कितने अच्छे से बेल लिए हैं मतलब निकला नहीं है बिल्कुल भी स्टफिंग। और इधर ना हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे पहले तवे में, क्योंकि हमारी जो पराठे हैं ना वो चिपक सकते हैं। तो ये देखिए डाल के और थोड़ा सा सेंक लेंगे दोनों साइड से पहले, उसके बाद हम इसमें तेल या बटर जो भी तो मैं इधर सरसों का तेल ही यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए ऐसे लगा लेते हैं हम। और ये पराठे हमारे फूलेंगे नहीं, क्योंकि हम स्टफिंग इतना ज़्यादा भरे हैं ना कि ऊपर का जो लेयर है वो बहुत ही पतला हो जाता है, तो उसकी वजह से ज़्यादा नहीं फूलता है हमारा पराठा। तो ये देखिए अच्छे से हम ऐसे अलट पलट के सेंकने देंगे। तो ये हो गया है पराठा, हम निकाल लेते हैं इस पराठे को और सारे पराठे हम ऐसे ही सेंक लेंगे। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बना हुआ है पराठा। तो मैं आपको अब दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा टेस्टी बना मतलब टेस्ट करके बताती हूँ और तोड़ के दिखाती हूँ कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हुए हैं, ये देखिए। तो I hope अगर वीडियो अच्छा लगा होना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो। तो okay friends, bye, take care, enjoy.